नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा 8वीं विषय हिंदी, हिंदी विषय में बच्चों आज हमारा पाठ 2 वारिस कौन। तो बच्चों ये पाठ मैंने आपको समझा दिया है। आज हम इस पाठ के स्वाध्याय करेंगे, ठीक है। तो चलो हम अपना स्वाध्याय शुरू करते हैं। शब्द वाटिका, तनिक थोड़ा, मकसद उद्देश्य, खोल आवरण, उम्मीद आशा, उत्तराधिकारी वारिस, मुहावरे चक्कर में पड़ जाना, दुविधा में पड़ना, गले लगाना, प्यार से मिलना। सूचना के अनुसार कृतियां करो, जैसी सूचना रहेगी उसके अनुसार हमें कृतियां करना है। पहला उत्तर लिखो, गेहूं के दानों का चारों बहनों ने किया। राजा ने जो गेहूं के दाने दिए थे उसका चारों बहनों ने क्या किया वो हमें लिखना है। तो ये देखो बच्चों, मैंने आप लोगों के लिए लिखा है। बड़ी बहन जो पहली है वो क्या करती है, बड़ी बहन ने दानों को खिड़की के बाहर फेंक दिया। जो बड़ी बहन थी उसने क्या किया था, दानों को खिड़की के बाहर फेंक देती है। फिर दूसरी बहन ने दानों को चांदी की डिब्बी में मखमल के थैले में रखा। जो दूसरी नंबर की बहन थी वो दानों को चांदी के डिब्बे में मखमल की थैली में रख देती है। तीसरी बहन ने दानों को अपनी खिड़की के पीछे वाली जमीन में बो दिए। जो तीसरी बहन थी वो क्या करती है, वो दानों को उसकी जो रूम की जो खिड़की रहती है उसके पीछे जमीन में बो देती है। चौथी क्या करती है, चौथी बहन ने दानों को भुनवा कर खा डाला। ठीक है, ये चार उत्तर आपको लिखने हैं। चलो आगे देखते हैं आगे क्या करना है हमें। प्रश्न दूसरा, उचित घटना क्रम लगाकर वाक्य फिर से लिखो। ये जो वाक्य दिए गए हैं ये घटना के क्रम के अनुसार लगाकर हमें फिर से लिखना है। तो यहाँ पे पहले क्या दिया गया है, सभी के उत्तर से राजा को बड़ी निराशा हुई। दूसरा है, रथ एक बड़े से हरे भरे खेत के सामने रुक गया। तीसरा क्या है, राजा ने हैरानी से राजकुमारी की ओर देखा। चौथा, अंत में उसे एक उपाय सूझा। अब बच्चों इसे हमें, इसका हमें उत्तर लिखना है। सही क्रम में क्या आएगा, सबसे पहले आएगा बच्चों ये अंत में उसे एक उपाय सूझा। सबसे पहले नंबर पे हम ये लिखेंगे, एक नंबर पे। फिर हम दूसरे नंबर पे लिखेंगे, सभी के उत्तर से राजा को बड़ी निराशा हुई। ये दो नंबर पे आएगा। फिर तीसरे नंबर पे आएगा, रथ एक बड़े से हरे भरे खेत के सामने रुक गया। ये तीन नंबर पे आएगा। और सबसे आखिरी में आएगा, राजा ने हैरानी से राजकुमारी की ओर देखा। ठीक है, पहले ये आएगा, दूसरे में ये आएगा, तीसरा, चौथा। आप इसको लाइन से लिख लीजिए। ठीक है, अब आगे देखो। तीसरा, सही विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखो। यहाँ पर तीन विकल्प है, इसमें से जो सही विकल्प है उसे चुनकर हमें वाक्य फिर से लिखना है। पहला वाक्य, जरूर इसके पीछे कोई डैश होगा। क्या होगा? उद्देश्य, हेतु, मकसद। तो सही उत्तर है मकसद। जरूर इसके पीछे कोई मकसद होगा। तो यहाँ पे आप लिखोगे मकसद। ठीक है। दूसरा, सौ में उन्हें डैश खा गई, भिगोकर, भुनवाकर, पकाकर। तो सही उत्तर है भुनवाकर। तो यहाँ पे आप लिखोगे भुनवाकर। सो में उन्हें भुनवाकर खा गई। तीसरा, तुम ही मेरे राज्य की सच्ची डैश हो, रानी हो, युवरागी हो, उत्तराधिकारी। तो राजा ने क्या कहा था? तुम ही मेरे राज्य की सच्ची उत्तराधिकारी हो। तो हम यहाँ पे लिखेंगे उत्तराधिकारी। ठीक है, आपको भी ऐसे लिखना है। मैंने निशान भी लगा दिया है, लिख भी दिया है। चौथा, इसे तुम अपने पास रखो, डैश साल बाद मैं इन्हें मांगूंगा। चार पांच चार सात पांच। राजा ने क्या कहा था? पांच साल के बाद। तो सही उत्तर है पांच। यहाँ पे लिखेंगे पांच। ठीक है, तो यहाँ पर हमने सही विकल्प चुनकर मैंने आपको बता दिया है, आप ऐसे लिख लीजिए। प्रश्न चौथा, परिणाम लिखो। क्या करना है? परिणाम लिखना है। पहला, गेहूं के दानों को बोने का परिणाम। गेहूं को दाने को बोने का क्या परिणाम था? वे दानों वे दाने लाखों लाख दाने के रूप में हरे भरे खेत में हवा में झूम रहे थे। ठीक है, ये मैंने लिखा है, आप भी देख के लिख लीजिए।
दूसरा, सभी के उत्तर सुनकर राजा पर हुआ परिणाम। सभी लोगों का उत्तर सुनकर राजा पर क्या परिणाम होता है? राजा को बड़ी निराशा हुई। ठीक है, अब हम तीसरा देखेंगे। तीसरा है, दूसरी राजकुमारी का संदूकची में दाने रखने का परिणाम। क्या परिणाम होता है? दाने सड़ गए। यहाँ पे क्या आएगा? दाने सड़ गए। वो संदूकी में रखती है ना मखमल के कपड़े में, तो क्या होता है? दाना सड़ जाता है, सड़ गए। ठीक है। चौथा, पहली राजकुमारी को कड़क कर पूछने का परिणाम। जब राजा पहली राजकुमारी को कड़क कर पूछता है तो क्या होता है उसका परिणाम? फिर राजकुमारी ने स्वीकार राजकुमारी ने स्वीकार किया कि वे दाने भंडार घर से लाई है। ठीक है, तो बच्चों ये परिणाम यहाँ पे आपको शायद ना समझे, मैंने अलग से भी आप लोगों के लिए लिखा है। ये देखिए, वे दाने लाखों लाख दाने के रूप में हरे भरे खेत में हवा में झूम रहे थे। दूसरा, राजा को बड़ी निराशा हुई। फिर चौथे में आएगा, राजकुमारी ने स्वीकार किया कि वे दाने भंडार घर से लाई हैं। और आखिरी में आएगा, दाने सड़ गए हैं। जिन बच्चों को किताब से नहीं समझ में आएगा वो इसमें से देख के कर लेंगे। ठीक है। भाषा बिंदु रचना के आधार पर विभिन्न प्रकार के तीन तीन वाक्य पाठों से ढूंढकर लिखो। तो बच्चों मैंने आपके लिए ढूंढकर लिखा है, मैं आपको दिखाती हूँ। पहला सरल वाक्य। सरल वाक्य के तीन उदाहरण। पांच साल बाद राजा ने चारों बहनों को बुलाया। दूसरा, अब मुझे अपने किए पर पछतावा हुआ। तीसरा, कभी हरा भरा पेड़ मत काटो। अब मिश्र वाक्य। मनुष्य में जो घृणा है वह पशुत्व की निशानी है। मैं सोच में पड़ गई क्योंकि मेरा काम तो पुणे में है। नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देगा। संयुक्त वाक्य। समय पर अंकुर फूटे और गेहूं के दाने तैयार हुए। मैं शरीर से बूढ़ा हूँ किंतु उत्साह से जवान हूँ। तीसरा, रजा साहब ने मुझे इंटरव्यू दिया और बहुत सारी बातें हुई। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया हमारा भाषा बिंदु। अब आगे, मैंने समझा। आपने इस पाठ से क्या समझा वो आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे इस पाठ के द्वारा राजा ने क्या किया, बहुत बुद्धिमत्ता से अपनी चारों बेटियों की परीक्षा ली और जो बेटी सफल हुई उसे राज्य का उत्तराधिकारी बनाने का निश्चय किया। तो बच्चों, यहीं पर हमारी ये पाठशाला समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए। Thank you for watching. Bye bye.